SAFAL ACADEMY में आपका एक बार फिर से स्वागत है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो सबसे पहली बात तो ये है कि बहुत बच्चों का मेरे पास क्वेरी आया कि सर आप RRB NTPC और RPF को देखते हुए उसका एक कोई सीरीज मैथमेटिक्स का स्टार्ट कीजिए, प्रैक्टिस सीरीज, ठीक है। तो इसको देखते हुए मैंने एक Big Announcement आज करना है मुझे कि भाई आप लोगों के सामने मंडे से, यानी मंडे वेडनेसडे फ्राइडे, जैसा मैं पहले क्लास लेता था, तो मंडे वेडनेसडे और फ्राइडे को सिर्फ और सिर्फ RRB NTPC और RPF यानी रेलवे के जितने भी एग्जाम आप देंगे उससे रिलेटेड सारे के सारे आपको प्रैक्टिस सेट कराया जाएगा। चैप्टर वाइज प्रैक्टिस सेट होगा, ठीक है। सबसे खास बात है कि चैप्टर वाइज प्रैक्टिस सेट होगा। इसमें हम बात करेंगे RPF का, RRB NTPC के एग्जाम का, ALP का, उसके बाद से आपका JE का, जितने भी रेलवे के सीरीज होते हैं, रेलवे के जितने भी एग्जाम होते हैं, ठीक है, इस सारे का सारे प्रैक्टिस सेट हम बात करेंगे। तो आप देखे होंगे यहाँ पे पीछे लिखा हुआ है कि भाई R RPF, NTPC, ALP, RRB, JE, group D, ठीक है, आरआरबी ऑल रेलवेज एग्जाम का अनाउंसमेंट करने वाले हैं, यानी कि मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को चार बजे लाइव आएंगे, तो आप भी जुड़ेंगे और अपने दोस्तों को भी जोड़ेंगे, ठीक है। चलिए, तो अब सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन सा रेलवे के अंदर में कौन-कौन सा एग्जाम कवर होगा। जैसा मैंने पहले बताया, इसके अंदर में RPF आएगा, एनटीपीसी आएगा, ALP आएगा, RRB JE आएगा और GROUP D आएगा, ठीक है। ये सारे एग्जाम का कुछ हम कोशिश करेंगे कि क्लास के शुरुआत में कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन कराएं और साथ में आपको प्रीवियस ईयर भी उसका दिखाएं, ताकि आपको ये पता चले कि मुझे किस लेवल तक की तैयारी करनी है, ठीक है। ये जो मैं आपको स्लाइड अभी दे, दे रहा हूं, ये आपका RRB NTPC का है, ठीक है। एनटीपीसी का मेन सिलेबस है। तो आरआरबी आपको पता है कि RPF में जो है Maths का 35 क्वेश्चन आता है और RRB NTPC में दो एग्जाम होता है, सीबीटी वन और सीबीटी टू, ठीक है। तो एनटीपीसी का मेन ये है, जिसमें Maths के क्वेश्चन आप देख रहे होंगे यहाँ पर कितने क्वेश्चन है, 30 क्वेश्चन है। टोटल क्वेश्चन 100 है, यहाँ पर सेक्शनल वाइज डिवाइड किया गया है। Reasoning का 30 क्वेश्चन, जीके जीएस का 40 क्वेश्चन, मैथ का 30 क्वेश्चन, टोटल आपका 100 क्वेश्चन हो गया और 90 मिनट का टाइम हो गया। वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि अगर आप तीन क्वेश्चन गलत बनाते हैं तो एक नंबर आपका क्या होगा, कटेगा। फिर सीबीटी टू की अगर हम बात करेंगे बेटा, तो सीबीटी टू में Reasoning का 35 क्वेश्चन है, जीके जीएस का 50 क्वेश्चन है, मैथ का यहाँ पर 35 क्वेश्चन है। तो अगर हम सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों को मिला दें एनटीपीसी का, तो 30 क्वेश्चन इधर हो गया और 35 क्वेश्चन इधर हो गया, यानी कि 65 क्वेश्चन आपका जो है आपको पूरा का पूरा हम तैयार कराएंगे। और इसकी पूरी गारंटी है कि जो बच्चा शुरू से लेकर के एंड तक इस क्लासेस को पूरा देखेगा, ठीक है, क्योंकि ये प्रैक्टिस सेट है। अगर हम प्रीवियस ईयर की बात करेंगे तो RPF का और एनटीपीसी का मैंने प्रीवियस ईयर ऑलरेडी 40 से 50 क्लासेस यूट्यूब पे डाल रखा है, तो आप उसको भी देखें, बिल्कुल फ्री है वो, ठीक है। प्रीवियस ईयर आप वहां से कवर कर लो। उसके बाद प्रैक्टिस की बात करोगे तो चैप्टर वाइज हम प्रैक्टिस कराएंगे, जिसमें कि आपका 35 क्वेश्चन RPF का हो गया और पैंसठ क्वेश्चन सीबीटी वन और सीबीटी टू मिला के एनटीपीसी का हो जाएगा, ठीक है। तो टोटल आप जो है मतलब ये मिला के चलो कि 100 क्वेश्चन के आसपास आप तैयार कर सकते हो RPF और एनटीपीसी का। जो बच्चे एनटीपीसी का भी फॉर्म भरा हुआ है और RPF का भी फॉर्म भरा हुआ है, तो आप अगर देखोगे तो 35 क्वेश्चन आपका किसका हो गया, RPF का हो गया। और सीबीटी 1 सीबीटी 2 मिला के कितने क्वेश्चन हो गए बेटे, 65 क्वेश्चन हो गए। तो टोटल 100 क्वेश्चन आप तैयार कर सकते हो हमारी क्लास के थ्रू, ठीक है। तो अब इसमें पढ़ना क्या क्या है, सबसे पहली बात तो ये है कि इसमें जो है मेन बच्चों का कंफ्यूजन ये होता है कि RPF और RRB NTPC में पढ़ना क्या है। ये दोनों का कंबाइंड सिलेबस है, दोनों में आपको अर्थमेटिक और एडवांस का पोर्शन पूरा पढ़ना है। यहाँ पर मैंने सेक्शनल वाइज ये भी डिवाइड किया है, पूरा प्रीवियस ईयर को देखते हुए, एनालिसिस करते हुए, और ये हमने डिवाइड किया है कि किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आते हैं। तो अर्थमेटिक के अंदर में टोटल जो है आप देखेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, वही करीब 17 चैप्टर के 18 चैप्टर के आसपास आपके मिलेंगे, ठीक है। तो अर्थमेटिक में सिंप्लीफिकेशन, ये जो आप देख रहे हो ये नंबरिंग, इसी नंबरिंग इसी सीरीज में मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो सिंप्लीफिकेशन से 1 से 2 क्वेश्चन, नंबर सिस्टम से आपका 1 से 2 क्वेश्चन, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का 2 क्वेश्चन, पार्टनरशिप का 1 क्वेश्चन, एवरेज का हो गया 1 से 2 क्वेश्चन, परसेंटेज का हो गया 2 से 3 क्वेश्चन, प्रॉफिट लॉस का 2 से 3 क्वेश्चन, प्रॉफिट और डिस्काउंट, प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट दोनों को मिला करके 203 क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक इसी तरह से एसआई और सीआई को मिला के 2 क्वेश्चन आता है। Time and work, pipe and cistern को मिलाकर 2 से 3 क्वेश्चन पूछा जाएगा। बोट एंड स्ट्रीम का एक क्वेश्चन आता ही आता है। टाइम एंड डिस्टेंस का 2 क्वेश्चन हो गया। एज का और मिक्सचर एलिगेशन का एक एक क्वेश्चन आएगा। ये हमारा हो गया टोटल अर्थमेटिक का। और ये मैं आपको बार बार बता रहा हूं कि ये जो सीरीज आप देख रहे हैं इसी सीरीज में आपको क्लासेस प्रोवाइड कराई जाएगी। क्लियर है, यहां तक कोई डाउट नहीं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं एडवांस में कि एडवांस मैथ में मुझे क्या क्या पढ़ना है। एडवांस में तो सबसे पहले नंबर पढ़ाएंगे आपको अलजेब्रा, जिससे आपका 2 क्वेश्चन का बात बनेगा, ठीक है। ट्रिगोनोमेट्री जिसमें 2 क्वेश्चन का बात बनेगा, मेंसुरेशन 2D 3D से 2 क्वेश्चन का बात बनेगा। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, जिससे एक क्वेश्चन का एग्जाम में आता ही आता है क्वेश्चन। ज्योमेट्री जिसका 2 क्वेश्चन आता है, स्टैटिक्स एक क्वेश्चन आता है, प्रोबेबिलिटी एक क्वेश्चन आता है, और डीआई, डीआई का 2 से 3 क्वेश्चन इसीलिए पूछा जाता है कि जब कभी भी डीआई का ग्राफ बनेगा तो कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा, इसीलिए डीआई इसमें सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है, ठीक है। तो ये कुछ सिलेबस था जो डिस्कस करना था कि भाई आपको ये पता होना चाहिए कि मुझे किस चैप्टर से कितना अच्छे तरीके से मेहनत करके जाना है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे अर्थमेटिक का और साथ में एडवांस का। ये RPF रेलवे का आप कोई भी एग्जाम दोगे, RPF की बात नहीं है, RPF हो गया, चाहे आपका एनटीपीसी हो गया, चाहे जेई हो गया, कोई भी आप एग्जाम दोगे रेलवे के एग्जाम में ये काम का है। खास बात यह है कि ऐसा नहीं कि रेलवे के एग्जाम में ही ये काम का होगा, ये जो क्लास बच्चा देखेगा, क्योंकि प्रैक्टिस सेट है, इसमें हम सीएचएसएल तक का क्वेश्चन लेके कवर कराएंगे, प्रैक्टिस कराएंगे। तो जो बच्चे आगे SSC-GD का फॉर्म भरेंगे, सीएचएसएल भरेंगे, एमटीएस भरेंगे, ठीक है, उन सारे एग्जाम को जनरल कंपटीशन को देखते हुए इस क्लास को स्टार्ट करेंगे मंडे से। और जैसा कि आपको पता है कि टीटीएस में आपको साइंस की क्लासेस दी जाती है, ठीक है, और एमडब्ल्यूएफ में आपको मैथ की प्रैक्टिस से दी जाएगी। तो आपको साइंस का भी पोर्शन कवर हो जाएगा और मैथ का भी पोर्शन कवर हो जाएगा। तो मंडे को हम लोग मिलेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 1 के साथ, ठीक है ना। तो आप भी जुड़ेंगे और अपने दोस्तों को भी शामिल करेंगे? मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे चार बजे शाम में, ठीक है। जितना हो सके इस क्लास को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों में। जो भी बच्चे RPF और NTPC का फॉर्म भरे हुए हैं, जो तैयारी करना चाहते हैं, फ्री कंटेंट चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो हमारे साथ मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे को चार बजे जुड़ें, आपको मज़ा आएगा। दूसरी बात, मैं उतना कंटेंट आपको दे दूंगा कि आप अगर सिर्फ इस क्लास को देखेंगे तो आपका हंड्रेड एंड वन परसेंट मैथ में तीस से पैंतीस क्वेश्चन जो आपके पेपर में आता है, सीबीटी वन और सीबीटी टू या RPF में जो पैंतीस क्वेश्चन आता है, आपका हंड्रेड एंड वन परसेंट उसके बाहर नहीं पूछेगा, इसकी पूरी गारंटी मैं देता हूं, ठीक है। इसी उम्मीद के साथ आज का क्लास खत्म करते हैं, फिर मिलते हैं मंडे को। तब तक अपना ध्यान रखें। जय हिंद।